वो भी देखिए, तापने वाली व्यवस्था वो भी लेकर आ रहे हैं। <laughs> क्योंकि इतना ज़्यादा ठंड भाई यहाँ पे होता है। तो <laughs> ये देखिए, इतना तापने वाली व्यवस्था ये भी लेकर आ चुके हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिनेश चक्रवर्ती और आप देख रहे हो हमारा ये एक ब्लॉग चैनल जिस पे हम आप लोगों के लिए नए नए ब्लॉग लेकर आते रहते हैं। तो मैंने कल एक नया वीडियो डाला हुआ था जो कि माय फर्स्ट ब्लॉग के नाम से था। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देख लीजिए। तो दोस्तों, अब इस समय सुबह के साढ़े सात बज रहे हैं और अब आप देख सकते हो उधर सूरज निकल रहा है। काफ़ी ज़्यादा ठंड ठंड भी हो रही है और हम अपने गांव से लगभग में 200 मीटर की दूरी पे आ चुके हैं। उधर मेरा गांव पीछे है, वहाँ से लगभग में 200 मीटर की दूरी पे आ चुके हैं और अभी मुझे लगभग में दो तीन सौ मीटर की दूरी पे और जाना है, जहाँ पर मैं वीडियो शूट करता हूँ। क्योंकि दोस्तों गांव में काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा होता रहता है और हमारे और भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं और हमारे साथ में विकास भैया हैं, ये भी वीडियो बनाते हैं, इनका भी एक यूट्यूब चैनल है, तो ये भी हमारे साथ में जा रहे हैं और बाकी हमारे टीम के कुछ सदस्य वहाँ पे पहुँच चुके हैं, तो उन लोगों से भी अभी मैं आप लोगों को मिलाऊँगा। लेकिन दोस्तों मैं अभी अपने गांव की जो सड़कें हैं, रोडें हैं यहाँ की, उनकी हालत आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो एक बार इन रोडों को ध्यान से देखिएगा, फिर आप लोग बताइएगा कि यहाँ की रोड कितनी अच्छी होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से सड़कें हैं, इसमें इतना इस तरह के स्क्रैच भी हैं इन रोड पे और ये इस तरह की रोड हैं और इसके पास में एक जुड़ा हुआ एक कच्चा रास्ता है जो कि इस प्रकार से होता है। मैं अभी आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरह का एक कच्चा रास्ता होता है, देहात में इस तरह के रोड पाए जाते हैं, इसे चकरोट भी बोलते हैं। और इधर ये जो खेती आप देख रहे हो ये आलू की खेती है। अगर आपने आलू के पौधे नहीं देखे हैं तो इस वीडियो में देख सकते हो किस तरह के आलू के पौधे होते हैं। ये देखिए, और ये जो तार लगा हुआ है ये कटीला तार है, मैं आपको दिखा दूं, इस तरह का कटीला तार है ये। तो ये दोस्तों जानवरों से बचने के लिए लगाया जा रहा है क्योंकि यहाँ पे जानवरों का आतंक बहुत ज़्यादा रहता है। तो मैं खेत में जा कर के आप लोगों को दिखाता हूँ आलू की खेती। फिलहाल किसी के खेत में जाना नहीं चाहिए, लेकिन मैं आप लोगों के लिए जा रहा हूँ। ये देखिए, ये आलू का पौधा लगा हुआ है और ये यहाँ पे इसमें ये जो मिट्टी का ढेर है इसके अंदर आलू आपको मिलेंगे। तो फिलहाल मैं आलू खोद करके नहीं दिखाऊंगा, बट इस तरह की खेती होती है और इसमें कई सारी फसलें पैदा की जा रही हैं इस समय। ये देख सकते हैं, ये गन्ने की फसल इसी में लगी हुई है। ये जो पौधा है आपको दिखाई दे रहा है ये गन्ने का है और इसके साथ साथ ये धनिया, हरी धनिया तो आप जानते ही होंगे, तो ये हरी धनिया भी है। और यहाँ पे ये बथुआ का पौधा भी लगा हुआ है, आप देख सकते हो। तो इस तरह से बहुत सारी इसमें फसलें लगी हुई हैं। और दोस्तों ये एक नारसल है यहाँ पे। ये नारसल, ये पानी इधर से उधर ले जाने के लिए है। अगर खेत में पानी ज़्यादा भर जाता है तो इसको यहाँ से बाहर किया जाता है। तो दोस्तों अब हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe भी कर लेना और साथ में घंटी दबा करके आल पे भी क्लिक कर लेना, जिससे कि हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता रहे। और दोस्तों इस समय जो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ थोड़ा काफ़ी अच्छा लगेगा। ये देख सकते हो ये सरसों की खेती है और ये काला सरसों है। यहाँ पे देख सकते हो ये सरसों की खेती लगी हुई है, काफ़ी अच्छी फसल यहाँ पे है। और इस सरसों में ख़ास बात यह है कि जानवरों का इसमें जो आतंक है वो बहुत ही कम होता है। ये ये सरसों को जानवर नहीं खाते हैं, बट अगर इधर जो सरसों की खेती लगी हुई है इसको जानवर तुरंत खा जाएंगे अगर पा जाएं तो। खेत को बचाने के लिए हमेशा खेत मालिक यहाँ पे बैठे रहते हैं, तभी यहाँ पे अपने खेतों को सुरक्षित रख पाते हैं। तो अब दोस्तों इस समय लगभग में आठ बज रहे हैं और हम अपने लोकेशन पे पहुँच रहे हैं जहाँ पे हम लोग और बहुत सारे वीडियो शूट करते हैं। और हमारा पर डे का यही नियम है कि हम लोग साढ़े सात बजे या सात बजे उठ कर के यहाँ पे आ जाते हैं और अपना वीडियो वगैरह शूट करते हैं। तो दोस्तों ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है, तो अब हम वहाँ पे कुछ आग जलाने का इंतज़ाम करेंगे। तो यहाँ पे ये लिप्टिस के पेड़ लगे हुए हैं और यहाँ पे उसके पत्ते गिरते हैं, तो हम लोग यहाँ पे पत्ते ले लेते हैं। तो वहाँ पे देख सकते हो विकास भाई इस समय पत्ते इकट्ठा कर रहे हैं और इनको हम अभी जा कर के एक जगह पे जलाएंगे और तापेंगे, उसके बाद में जो है वीडियो वगैरह शूट करेंगे <laughs> क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है दोस्तों। तो अब यहाँ पे हम लोग आ कर के पत्ते पहले बार इकट्ठा करते हैं, उसके बाद जा कर के वहाँ पर पहले तापते हैं, उसके बाद में ही कोई वीडियो शूट करते हैं। तो फ़िलहाल दोस्तों अब हम पहुँच रहे हैं अपने लोकेशन पे। वहाँ पे देखिए, वहाँ पे हम लोग बैठ करके जो है वीडियो शूट करते हैं। और अभी संजय जी भी नहीं पहुँचे हैं यहाँ पे, तो हम देखते हैं वो हो सकता है उधर उस साइड में आ चुके हों। उधर भी रोड जाती है ना, ये आप देख सकते हो, तो हो सकता है उधर बैठे हों। तो चलिए हम आप लोगों को दिखा रहे हैं आगे क्या हो रहा है। और यहाँ पे इस समय जो खेत लगा हुआ है गन्ने का है। अगर आपने गन्ना नहीं खाया है अभी तक <laughs> तो हमारे यहाँ करके खा सकते हो, काफ़ी मज़ा आता है गन्ना खाने में। यहाँ पे भी गन्ना लगा हुआ है और इधर भी गन्ना लगा हुआ है और बाकी इधर भी ये गन्ना लगा हुआ है। ये तीनों लोकेशन में गन्ना लगा हुआ है। बाकी ये रास्ता देखिए यहाँ पे आकर के रोड और इधर की तरफ चली जाती है और इसके बाद में इसी रोड से लगा हुआ आप ये देख सकते हैं चक्रोट भी लगा हुआ है ये, जहाँ पे खेतों पे जाने का रास्ता है। तो कुछ इस प्रकार के यहाँ पे रास्ते होते हैं। और कल मैंने जो वीडियो बनाया था वो इसी सरसों के खेत में बनाया था और इसके पड़ोस में एक सरसों का खेत है, वहाँ पे मैंने शूट किया था। ये ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है।
और आज हम आप लोगों को गन्ने के बारे में काफ़ी अधिक इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो यहाँ पे हमारे पास में जो गन्ना लगा हुआ है, देख सकते हो कितना अच्छा गन्ने की फसल यहाँ पे लगी हुई है। हालांकि इतनी अच्छी फसल नहीं है, बट गन्ना खाने में काफ़ी अच्छा लगेगा दोस्तों। अगर आपने अभी तक नहीं खाया है तो आ जाइए, अभी मैं आप लोगों को खिला रहा हूँ। तो ये देखिए doston, यहाँ पे गन्ने की फसल लगी हुई है। कुछ इस प्रकार का गन्ना हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। और अगर आप सुबह सुबह गन्ने को खाते हैं तो आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा जो है खून की कमी भी पूरी होती है और और भी बहुत सारे लाभ होते हैं। तो बहुत से लोग गन्ना सुबह आकर के खाते हैं। अगर आपने नहीं खाया है तो देहात में कहीं पे भी जाइएगा, खास करके सीतापुर ज़िले में आइए तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गन्ने की फसल होती है, तो यहाँ पे आप गन्ना खा सकते हो। माचिस माचिस इधर देखो, ये रखी हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे हम माचिस रखते हैं हम लोग। इधर देखो कहीं पे रखी होगी, इसमें देखो, हटाओ मेरा, हरी पन्नी है जी, हरी पन्नी, ये देखो ये रखी है यहाँ पे, ये हाँ हाँ ये माचिस मिल गई। <laughs> तो यहीं पे रखते हैं माचिस, क्योंकि हो सकता है सुबह सुबह जो है माचिस याद ना रहे, तो यहीं पे हम लोग रखते हैं। और ये पत्ते यहाँ पे हैं, यहाँ पे जलाते हैं हम लोग, आप देख सकते हो। तो दोस्तों विकास भैया इस समय जो है आग जला रहे हैं, ये देखिए यहाँ पे। तो अभी हम लोग यहाँ पे तापेंगे और उसके बाद में जो है हम आगे की कार्यवाही चालू करेंगे <laughs> यानी कि आगे के वीडियो शूट करेंगे। तो दोस्तों अभी हमारे संजय भी भाई भी आ रहे होंगे, अभी फ़िलहाल नहीं पहुँचे यहाँ पे और हो सकता है थोड़ा लेट हो गए हों। वैसे वो हमसे पहले आ जाते हैं, आज थोड़ा लेट हो चुके हैं, तो आ ही रहे होंगे। अब यहाँ पे आग जो है तापने के लिए रेडी हो चुकी है। ये देखिए देहात में भाई साहब ज़्यादा कुछ नहीं मिल पाता है, तो पत्ते से ही काम चलाना पड़ता है। और फिलहाल यहाँ पे लकड़ियाँ भी होती रहती हैं, क्योंकि पेड़ यहाँ भी बहुत ज़्यादा हैं। आप देख सकते हो चारों तरफ पेड़ लगे हुए हैं, तो लकड़ियाँ भी होती रहती हैं। बट यहाँ पे लकड़ी कहाँ रखी, तो इस वजह से हम जो है पत्ते ही ताप रहे हैं। और माचिस रख दो वहाँ पे, वहीं पे रख दो, वहीं पे। आप लोग वीडियो <laughs> देख रहे हो, ये माचिस मत चुराना। <laughs> ये देखिए दोस्तों, आग यहाँ पे जल रही है और हम तपाई कर रहे हैं। आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा यहाँ के देहात के लोकेशन देख करके और यहाँ पे क्या-क्या होता है ये सब कुछ देख करके आप लोगों को काफ़ी अच्छा भी लगा होगा। और वहाँ पे देख सकते हो संजय भाई लोग आ रहे हैं, वो भी देखिए तापने वाली व्यवस्था वो भी लेकर आ रहे हैं <laughs> क्योंकि इतना ज़्यादा ठंड भाई यहाँ पे होता है। तो <laughs> ये देखिए इतना तापने वाली व्यवस्था ये भी लेकर आ चुके हैं। अब ये सब लोग आकर के तापेंगे, उसके बाद में ये भी ब्लॉग शूट करते हैं भाई, इनके भी चैनल पे जाना एक बार देखना, तो बताना कि दिनेश भाई का वीडियो देख करके हम लोग आए हैं। और संजय जाए संजय जी भी जो है ब्लॉग शूट करते हैं। अब हम लोग तापेंगे, उसके बाद में ही आगे की जो है वीडियो बनाएंगे। ये आग जल रही है और गर्मी आपके पास पहुंच रही होगी भाई <laughs> अगर पहुंच रही हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो फाइनली दोस्तों हम चारों लोगों की टीम यहाँ पे इकट्ठा हो चुकी है और आज का वीडियो बस यहीं पे समाप्त करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया हुआ है तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचती रहे।